नमस्कार, मैं हिना रहमान प्रदेश समाचार न्यूज़ चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं मिठौली गांव में राकेश कुमार प्रधान जी के साथ उपस्थित हूँ। तो आज हम प्रधान जी से बात करने वाले हैं गांव के विकास के बारे में, समस्याओं के बारे में और उनके समाधान के बारे में। तो आइए जानते हैं प्रधान जी से। प्रधान जी नमस्कार, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अपना परिचय दीजिए।
आ, मेरा नाम राकेश कुमार है और ग्राम पंचायत मिठौली, विकास खंड नौझील, जनपद मथुरा, उत्तर प्रदेश। मेरी माँ प्रधान है, मैं उनका पुत्र हूँ।
जी जी।
वैसे मैं ग्राम रोजगार सेवक भी हूँ मनरेगा में, और मैं अपने संगठन का अध्यक्ष भी हूँ, ब्लॉक ब्लॉक अध्यक्ष।
ब्लॉक से।
जी।
तो मतलब गांव में कितना टाइम हो गया आपको प्रधान पद पर?
अप्रैल मई में हुए थे चुनाव, मई से अब तक लगा लो।
अच्छा, अभी फर्स्ट टाइम पहली बार प्रधान पद पर आगे आए हैं।
हाँ, फर्स्ट टाइम। जी जी जी।
तो जिस टाइम आप प्रधान पद पर आगे आए थे तो उस टाइम आपको कुछ कमियां नज़र आई होंगी गांव में?
देखो, कमियां तो होती रहती हैं और विकास जब अब विकास की बात आती है, कमियां क्या हैं, नाली, खड़ंजे ये टूटते रहते हैं, बनते रहते हैं। हमारी जिम्मेदारी है उनको सही कराना समय समय पे।
सही करा।
और जब विकास हो रहा है तो ये मान के चलिए आपके पूरा नेतृत्व करना पड़ता है प्रधान जी।
तो आपकी कितने वोटों से विजय हुई थी?
मेरी विजय, हमारी विजय हुई थी आ, करीब 526 वोटों से।
पाँच सौ छब्बीस। काफ़ी अच्छा समर्थन मिला गांव वालों से।
हाँ, बस्ती का पूरा आशीर्वाद मिला, गांव का पूरा आशीर्वाद मिला।
तो प्रधान जी आपके गांव में जो पंचायत भवन है वो कंप्लीट है आपके यहाँ?
और जी, हमारे गांव में पंचायत भवन बना हुआ था पुराना, वो सन 2002 के बाद बना था और वो जीर्ण शीर्ण है स्थिति में।
जी।
अब उसकी जगह पर नया पंचायत घर आ, कल या परसों में एक दो दिन में काम शुरू हो जाएगा।
हो जाएगा।
जी।
आंगनबाड़ी?
आंगनबाड़ी है।
प्रधान जी आंगनबाड़ी में बच्चों की संख्या कितनी होगी?
बच्चों की संख्या यो उसमें आंगनबाड़ी में जीरो से लेकर के तीन साल तक और तीन साल से लेकर के छः साल तक के बच्चे हो रहते हैं।
जी।
और करीब मान के चलिए आप आंगनबाड़ी में वही सर्वे के अनुसार होंगे कम से कम डेढ़ डेढ़ सौ बच्चे तो होंगे ही करीब करीब।
डेढ़ सौ बच्चे। तो उनका जो अच्छा अच्छा।
हाँ, तीन आंगनबाड़ी केंद्र हैं, तीन आंगनबाड़ी केंद्र हैं।
तो तीनों में बच्चों का जो राशन आता है वो टाइम से आता है और टाइम से सभी को मिलता है?
हाँ, अब ऐसा है, वो जो राशन आता है बच्चों का, वो आता है <clears throat> स्वयं सहायता समूह के द्वारा।
अच्छा।
हाँ, वो समूह अपना करता है, वो बढ़ता है, टाइम टू टाइम बढ़ता है, हर महीने बढ़ता है।
तो आंगनबाड़ी प्राइमरी स्कूल में ही होगा, साथ में अलग से है?
जी, प्राइमरी स्कूल में।
तो प्राइमरी स्कूल में कितने रूम बने हुए हैं?
प्राइमरी स्कूल में रूम है, दो रूम तो हैं पुराने।
माध्यम से टीचर वगैरह टाइम से आते हैं, कैसी शिक्षा मिल रही है बच्चों को?
टीचर वगैरह बिल्कुल, हाँ, दो शिक्षा मित्र हैं उसमें और दो टीचर हैं। स्कूल टाइम से आता है और बच्चों की संख्या संख्या सौ से ऊपर है।
तो आपने मनरेगा के माध्यम से क्या क्या कार्य कराए?
मनरेगा के माध्यम से देखो, एक तो 500 मीटर नाली बन के तैयार है हमारी, और इसी वित्तीय वर्ष में।
और 105 मीटर सात मीटर चौड़ा एक खरंजा का निर्माण हो गया है। राजवित्त चौदह वित्त द्वारा एक खरंजा लग गया है और एक पे काम जारी है। बाकी और एस्टीमेट बनवा दिए गए हैं, काम समय समय
तो आपके यहाँ कितने कैंडिडेट काम कर रहे हैं मनरेगा में?
मनरेगा में हमारी जो वो हैं जॉब कार्ड धारक हैं वो हैं करीब दो सौ अस्सी के आसपास।
दो सौ अस्सी। तो प्रधान जी जैसे कि इस टाइम थोड़ा डेंगू मलेरिया ज़्यादा चल रहा है तो इसके बारे में आपने कुछ क्या कहना चाहेंगे?
हाँ डेंगू मलेरिया में जैसे हमें आ, सरकार की तरफ से दवाई मिली थी जो छिड़काव के लिए, मैंने दो बार छिड़काव करा दिया गाँव में, लगातार दो बार छिड़काव करा दिया।
जी। दो बार।
समय समय पर एक तो सफाई कर्मचारी है गांव में, वो थोड़ा विकलांग है, गांव बड़ा है, वो तो करता ही है, उसके साथ साथ समय समय पर मैं भी प्राइवेट लेबर लगवा करके उसके भी करवा देता हूँ।
अच्छा।
जैसे ज़रूरत होती है जहाँ, जैसे कहीं शादी है तो शादी है तो अगर सफाई कर्मचारी है उस पर काम नहीं मतलब नहीं होता है तो मैं दो चार लेबर लगा के उसको करवा देता हूँ।
करवा नहीं होता है। लगा देते हैं।
जी।
तो और कुछ कोई समस्या गांव को लेकर?
समस्या कोई नहीं है और बस गांव का पूरा सहयोग है विकास के लिए और विकास उम्मीदों से हमें भी चुना है और पूरी जी जान लगाएंगे, उम्मीदों पर खरा उतरेंगे।
जी जी। एक ही गांव की पंचायत है ना प्रधान जी?
एक ही गांव की पंचायत है।
तो जैसे एक गांव की पंचायत है तो आपके यहाँ विधवा औरतें कितनी हैं?
विधवा औरतें मैं बताऊं आपको, विधवा औरत हमारे यहाँ बासठ तो विधवा औरतें पेंशन ले रही हैं, बासठ, और आ, करीब होंगी करीब सौ से ऊपर होंगी होंगी हाँ, जिनकी जो वृद्धा हैं और विधवा भी हो गई, वो वृद्धा भी पेंशन ले, नहीं विधवा तो बासठ तो विधवा ले ही ले रही हैं, विधवा पेंशन ले रही हैं, और विधवा जो वृद्धावस्था है उसमें भी विधवाएं हैं जिनकी वृद्धावस्था उम्र होगी लेकिन विधवाएं, तो मानो हाँ हाँ सवा सौ के आसपास ही मानो।
जी। सौ से ऊपर। दोनों मिलाकर। अच्छा। दोनों ले लिया। हम्म। तो विकलांग लोग कितने होंगे आपके गांव में?
विकलांग बत्तीस, ये कंफर्म नहीं है, तीस से ऊपर है, बत्तीस हाँ हाँ, तो उनकी पेंशन भी बन रही है।
तीस से ऊपर बहुत है आपके गांव में।
जो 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 सरकार की योजनाएं हैं, मैं आपको बता दूं, विकलांग 99.9% जो विकलांग है उसका हम विकलांग सर्टिफिकेट बनवा करके उनकी पेंशन बनवा के काम कंप्लीट है। विधवाएं हैं, विधवा 99 सौ परसेंट तो कहना उचित नहीं है, लेकिन 99.9% विधवाओं की पेंशन बन रही है और आप सर्च भी कर सकते हैं।
जी जी। इसके जी जी जी। इस चीज
जो विकलांग है उसका हम विकलांग सर्टिफिकेट बनवा करके उनकी पेंशन बनवा के काम कंप्लीट है। विधवाएं हैं, विधवा 99 सौ परसेंट तो कहना उचित नहीं है, लेकिन 99.9% विधवाओं की पेंशन बन रही है और आप सर्च भी कर सकते हैं।
जी जी। इसके जी जी जी। इस चीज़ को लेके तो प्रधान जी आप बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, क्योंकि बहुत जगह मैंने लोगों ने ज़्यादातर प्रधानों ने तो शुरू ही नहीं की पेंशन बनवाना, उनको यही नहीं पता कि हमें विधवाओं की पेंशन भी बनवानी है।
इन्हीं मैं आपको एक चीज़ बता दे रहा हूँ कि जो काम होता है काम करने का, एक होता है कम काम और एक होता है बहुत ज़्यादा काम। तो बहुत ज़्यादा काम होता है तो उसमें ये होता है कि पता नहीं कौन है, किसका है, इसका हो गया।
बहुत ज़्यादा।
मैं ये कह रहा हूँ कि आ, मुझे ये मालूम होता है, देखो भगवान ना करे अगर कोई औरत ईश्वर की नज़र थोड़ी हो तो विधवा हो जाए, तो उसका मैं उसी दिन से जुट जाता हूँ।
हम्म।
एक तो राष्ट्रीय पारिवारिक पारिवारिक लाभ में तीस हज़ार रुपये मिलते हैं, उसको दिलवाना सुनिश्चित, उसकी पेंशन बनवाना सुनिश्चित, उसका राशन कार्ड बनवाना सुनिश्चित।
जी जी।
ये काम जो हमारी देखो जो सरकार की योजनाओं को हम जो इस बस्ती ने हमको चुना है, जो सरकार की योजना है उनको उन तक पहुंचाना, न कि हमें अपना विकास करना, उनका विकास करना है जो व्यक्ति बिल्कुल गरीब है, मजदूर है।
जो आपके कर्तव्य हैं। पहुंचाना, राइट। बिल्कुल बिल्कुल।
और मैं आपको एक चीज़ और बता दे रहा हूँ कि मनरेगा एक ऐसी योजना है, उसमें जो कहावत है कि आम के आम और गुठलियों के दाम।
दाम।
पंचायत में ऐसा होता है कि जो मनरेगा मजदूर में जो काम करता है, एक तो हम रोज़गार दे रहे हैं, एक तो हम रोज़गार दे रहे हैं, एक तो मजदूर का विकास है, और अगर हम साठ हज़ार रुपये खर्च करते हैं उस पर कच्चे काम पे, तो उसका ऑटोमेटिक सरकार से हम पक्का काम चालीस हज़ार रुपये का करा लेंगे।
जी जी। कच्चे काम पर। अच्छा।
अगर हमने छः लाख का काम करा दिया कच्चा, तो पक्का काम हम चार लाख का करा देंगे, वो हमें ऑटोमेटिक वो काम हमारा हो जाएगा, स्वीकृति मिल जाएगी हमें काम कराने का उसका।
जी।
और मनरेगा में काम करने वाला अगर व्यक्ति हो तो असीमित काम करा सकता है, बस गांव के सहयोग से।
तो वृक्षारोपण आपने कराया होगा, तो कहाँ कहाँ पौधे लगवाए थे आपने?
हाँ, वृक्षारोपण कराया है आदर्श इंटर कॉलेज के ग्राउंड में, करीब साढ़े तीन सौ पौधा के आसपास लगवाए थे, उसमें से कुछ मर गए हैं, लेकिन सवा सौ पौधा अभी जिंदा है उसमें, उसका वो चल रहा है, संरक्षण भी चल रहा है अभी।
जी। अच्छा।
और करीब दो सौ पौधा मैंने उसमें लगवाए थे हॉस्पिटल में, पंचायत घर पर, वो एक ही है वहाँ, उसमें करीब ये मान के चलिए आप सवा सौ के पौधा आसपास उसमें भी जिंदा है।
जी।
और एक शिव मंदिर पे कराया था, तो शिव मंदिर पे जो वृक्षारोपण कराया था उस पर करीब सौ पौधे लगवाए थे हमने।
अच्छा।
तो सौ पौधे लगवाए थे, वहाँ बाउंड्री वाल थी नहीं, तो बच्चे बकरियाँ जैसे चढ़ती हैं तो उसका मुझे खतरा था, तो उसका मैंने आ, कुछ गांव के लोगों से, समझदार जो लोग थे, जो सामाजिक
सब आ जाते थे, उठा लेते। और सामने वाले को संतुष्ट कर सकते हैं तो सामने वाला हमें मदद करने से पीछे नहीं हटेंगे।
जी जी।
बिल्कुल। तो प्रधान जी जैसे कि इस टाइम कोविड नाइन्टीन के टीके चल रहे हैं, वैक्सीन, तो आपके यहाँ वैक्सीनेशन कितनी बार हो गया?
मैं, मैं क्या वैक्सीन वैक्सीनेशन होगा, कल का भी कैंप है हमारे यहाँ, कल का भी कैंप है, अभी डुग्गी में पिटवाऊंगा शाम को।
कल का भी है। अच्छा अच्छा।
और इस इससे पहले रविवार को कैंप लगा था, रविवार को कैंप लगा था।
अच्छा अच्छा। तो मतलब जैसे कि वैक्सीनेशन हो रहा है तो धीरे धीरे सभी लोग लगवा रहे हैं वैक्सीन।
वैक्सीनेशन हमारे यहाँ, मेरी पंचायत की, मैं अपनी पंचायत का बता रहा हूँ, नब्बे परसेंट और पचानवे परसेंट कंप्लीट हो गया।
हम्म। नब्बे परसेंट। आपके वैक्सीन लग गई प्रधान जी?
हाँ, मेरी दोनों वैक्सीन लग गई।
दोनों।
हाँ, आपको मैं दिखा दे रहा हूँ।
नहीं नहीं नहीं, मुझे यकीन है आपकी बात पे, दिखाइएगा नहीं, मैं पूछ रही थी आपसे।
नहीं नहीं दिखा रहा हूँ, ये रहा मेरा कार्ड।
जी जी बिल्कुल। और कुछ कहना चाहेंगे प्रधान जी?
और मैं ये कहना चाहूँगा, गांव में एक सबसे बड़ी समस्या थी हमारे यहाँ उसकी शमशान की।
जी।
जब से देश आज़ाद हुआ है तो गांव में शमशान नहीं है और अन्य सारी चीज़ें हैं, शमशान नहीं है।
जी। इतने बड़े गाँव में शमशान ही नहीं है। तो इसके बारे में आपने किससे बात की?
इसके बारे में मैं बस्ती दरअसल में क्या है कि हमारे यहाँ ज़मीन मुहैया नहीं है शमशान की, कोई चिन्हित जगह नहीं है। जो नोहिया होती है वो चिन्हित नहीं है, लेकिन बस्ती के सहयोग से, गांव के सहयोग से, वो मैं बता रहा हूँ आपको दिसंबर में उसका समाधान हो जाएगा, निश्चित हो जाएगा।
जी। जी, जी, वो नहीं है। हो जाएगा।
अगर अगर कहीं सरकार का, अगर कहीं भी कुछ कुछ चीज़ें होती हैं कि एडजस्टमेंट करनी पड़ती हैं, अगर गांव वालों से एडजस्टमेंट कराने का सहयोग पड़ा तो कराऊंगा उसको भी।
तो प्रधान जी हुँ। जी, जी, बिल्कुल। तो प्रधान जी जैसे कि आपने वृक्षारोपण है और पेंशन वगैरह काफ़ी बहुत अच्छे से आप सहयोग कर रहे हैं।
जी।
पर जैसे जो प्रधान पद के पद पर आए हैं आप आगे और कार्य होने चाहिए वही उस तरीके से आप निभा रहे हैं ज़िम्मेदारी।
जी। जी।
तो जो जिस टाइम आप प्रधान पद पर आगे आए थे तो आपने ये सोचा होगा कि मैं कुछ और ऐसा कुछ करूँगा गाँव में कि मेरा नाम और रोशन हो, तो क्या सोचा?
मैं बताऊं आपको कि सबसे बड़ी बात है गांव की साफ़ सफाई पे ध्यान देना, और दूसरी बात यह है कि गांव-गांव में हमने देखा है पड़ोसी ग्राम पंचायतों में और हमारे गांव में भी पहले था, तो सबसे बड़ा था कीच, जो कीचड़ होती है, उस पानी का जल भराव।
जी, जी। जी, जी, जी।
तीन, हमारे यहाँ तीन पार्ट हैं गांव के, तो एक पूरब साइड है, एक पश्चिम साइड है, और ये साइड उत्तर है ना, ये उत्तर साइड।
हुँ, हुँ।
तीनों साइडों में इधर तो तालाब में पानी चला गया गांव का, उधर वो है माइनर, उसमें आप उधर से आए होंगे, एक 500 मीटर नाली जो अभी बनवाई है, 500 मीटर नाली जो बनवाई है वो उसका पानी उधर चला गया।
अच्छा। जी, जी। अच्छा, अच्छा।
छः सौ बासठ मीटर नाली इधर से उधर बनवाई थी बाघई माइनर के लिए, हाँ उधर का उधर चला जाता है।
उधर का उधर चला जाता है। तो प्रधान जी बच्चों की शिक्षा को लेकर कुछ और कहना चाहेंगे आप?
बच्चों की शिक्षा के लिए मैं आपको बताऊं कि स्कूल को अगर ईश्वर का आशीर्वाद, 500 मीटर नाली जो बनवाई है वो उसका पानी उधर चला गया।
अच्छा, अच्छा।
छः सौ बासठ मीटर नाली इधर से उधर बनवाई थी बाघई माइनर के लिए, हाँ उधर का उधर चला जाता है।
उधर का उधर चला जाता है। तो प्रधान जी बच्चों की शिक्षा को लेकर कुछ और कहना चाहेंगे आप?
बच्चों की शिक्षा के लिए मैं आपको बताऊं कि स्कूल को अगर ईश्वर का आशीर्वाद रहा तो इतना अच्छा बनवाएंगे, इतना अच्छा बनवाएंगे कि आपको ये बता दूं, जो प्राइवेट स्कूल है ना, उनको भी बच्चे छोड़ करके उसमें आएंगे।
जी, जी। अच्छा, बिल्कुल।
इतना सौंदर्यीकरण कराना है। हमारे पास पंडित दीनदयाल उपाध्याय का एक हमारी पंचायत उसमें आई थी पुरस्कार में, वो मुझे उसका पता नहीं, पंद्रह लाख रुपए पर्याप्त भी है, उसको सौंदर्यीकरण कराना है उसका स्कूल का।
अच्छा। बहुत अच्छा प्रधान जी। तो प्रधान जी जैसे कि इस टाइम में विधानसभा चुनाव आने वाले हैं, तो आप किस पार्टी को सपोर्ट करें?
जी। नहीं मेरी देखो मैं बताऊं आपको, मेरा तो एक वोट है, मेरा तो एक वोट है, ठीक है ना।
एक ही होता है सबका, हमारा भी एक ही होगा।
अब एक बात बताइए, जब जब गांव वालों ने खुद मुझे चुना है तो मैं गांव वालों को ये आदेश थोड़ी कर दूंगा कि भाई तुम इसको चुन दो, भाई मैं कैसे आदेश कर दूंगा।
जी, जी। राइट, ये भी बात सही है। जी।
अब जब मुझे चुना है गांव वाले, गांव वाले जिन जो इच्छा होगी वो सपोर्ट करेंगे।
उनको चुनेंगे।
हाँ
आपकी क्या राय है? आपको मतलब क्या लगता है कौन-सी उम, पार्टी आगे आएगी?
देखो मैं बताऊं, जो वर्तमान होता है वो सही होता है, कोई भी हो, जो वर्तमान होता है वही सही होता है।
कोई भी हो, सही बात है। जी।
कोई भी सरकार ये नहीं चाहती कि हम ऐसा काम करें कि हमारी सरकार आगे ना आए।
जी आगे ना आए। जी जी बिल्कुल नहीं जी
कहीं ना कहीं भूल हो जाती है तो वो सरकार नहीं दिखा पाती तो।
जी जी बिल्कुल। ठीक है प्रधान जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें Pradesh Samachar Network और लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।